Isn't really your house, is it?
We can play mommy and daddy.
No way.
Hi guys, तो कैसे हैं आप लोग। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे हॉलीवुड की कुछ बेहतरीन मूवीज़ जो कि हिंदी में डब्ड है और फ्री में यूट्यूब में HD quality में अवेलेबल है। और मैं आपको बता दूं, ये सारी मूवीज़ की जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगी। तो गाइस, आज की इस वीडियो में आप देखोगे action, adventure, horror, thriller, fantasy और साईफाई मूवीज़। इन सभी कैटेगरी मूवीज़ आपको आज की इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगी। लेकिन गाइस, प्रॉब्लम बस ये है, ये सारी मूवीज़ जो हैं अनऑफिशियली तरीके से अपलोड की जाती हैं, जो कि कभी भी डिलीट हो सकती हैं। तो जितना जल्दी हो सके आप इन मूवीज़ को देख लीजिए। तो चलिए गाइस, चलते हैं मूवीज़ की अमेजिंग दुनिया में। नंबर 1 पे आती है 2010 में रिलीज़ हुई मूवीज़ की कैश। इस मूवी में आपको एक्शन, कॉमेडी और क्रिमिनल एक्टिविटी देखने को मिल जाएगी। बात करें इस मूवी की कहानी की, तो इसमें कहानी दिखाई गई है एक लड़की की जो कि एक हाई स्कूल की स्टूडेंट होती है और जिसे कॉमिक्स बुक्स पढ़ना बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है, इसलिए वो डिसाइड करती है कि वो एक सुपर हीरोइन बनेगी। हालांकि उसके पास कोई भी सुपर नेचुरल पावर्स नहीं होती है, लेकिन फिर भी वो ऐसा करती है। गाइस, इस मूवी में आपको ज़बरदस्त एक्शन सीन्स देखने को मिलेगा, जिसका अंदाज़ा आपको इस सीन से लग जाएगा। अब गाइस, बात करें इस मूवी की रेटिंग्स की, तो इस मूवी को IMDb ने रेटिंग दी है 7.6 की आउट ऑफ 10। नंबर 2 में आती है 2014 में रिलीज हुई मूवी इन the blood. इस मूवी में आपको एक्शन और थ्रिलर एक्टिविटी भरपूर देखने को मिलेगी। मूवी में आपको मेन लीड में देखने को मिलेंगी जीना कैरनो, जिसको आपने डेडपूल और फास्ट एंड फ्यूरियस जैसी मूवी में देखा होगा। अब बात करें मूवी की कहानी की, तो कहानी में दिखाया जाता है जीना होती है जो कि अपने हस्बैंड के साथ हॉलीडेज एंजॉय करने के लिए मैक्सिको जाती है। लेकिन गाइस, मूवी में ट्विस्ट तब आता है जब वहां जाने के बाद उसका हस्बैंड ही किडनैप हो जाता है। अब मूवी में आपको देखना यह है कि मूवी के एंड तक क्या जीना अपने हस्बैंड को ढूंढ पाती है या फिर नहीं। अब गाइस, बात करें इस मूवी की IMDb rating के बारे में, तो इस मूवी को रेटिंग मिली है 5.7 की आउट ऑफ 10। गाइस, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो यार चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए, ताकि आपको इसी तरह की मूवीज़ आगे इन फ्यूचर मिलती रहे। नंबर 3 पे आती है 2018 में रिलीज हुई मूवीज़ विडोज। इस मूवी में आपको क्रिमिनल और थ्रिलर एक्टिविटी देखने को मिलेगी। बात करें मूवी की कहानी की, तो कहानी में आपको दिखाया गया 3 चोर होते हैं जो कि रॉबरी करने के लिए जाते हैं, लेकिन एक पुलिस एनकाउंटर में मारे जाते हैं। अब उसके बाद जो उनकी वाइफ्स होती हैं ये डिसाइड करती हैं कि जो उनके हस्बैंड ने प्लान बनाया था रॉबरी करने का, अब उस प्लान को वो लोग एग्जीक्यूट करेंगी, यानी कि अब वो लोग वो रॉबरी करेंगी। बात करें इस मूवी की IMDb rating के बारे में, तो इस मूवी को रेटिंग मिली है 6.9 की आउट ऑफ 10।
If this whole thing goes wrong, I want my kids to know that I didn't just sit there and take it. I did something.
Number 4 पे आती है 2006 में रिलीज हुई movie all the boys love Mandy Lane. इस मूवी में आपको मेन लीड में देखने को मिलेंगी एम्बर हार्ट, जिनको आपने एक्वामैन, जस्टिस लीग और ज़ॉम्बीलैंड जैसी बेहतरीन मूवी में देखा होगा। बात करें मूवी की कहानी की तो कहानी में दिखाया गया है मैंडी नाम की एक लड़की होती है जो कि वीकेंड एंजॉय करने के लिए अपने दोस्तों के साथ जंगल में जाती है। लेकिन गाइस जंगल में जाने के बाद उसको ऐसी ऐसी थ्रिलर इंसिडेंट्स देखने को मिलते हैं जिनको देखने में आपको मज़ा आएगा। बात करें इस मूवी के IMDb rating के बारे में तो इस मूवी को रेटिंग मिली है 5.5 की आउट ऑफ 10। नंबर 5 पे आती है 2015 में रिलीज हुई मूवी होम स्वीट हेल। इस मूवी में आपको कॉमेडी और ड्रामा एक्टिविटी देखने को मिलेगी। बात करें मूवी की कहानी की तो इसमें आपको कहानी देखने को मिलेगी एक हाउस वाइफ की, जिसे पता चल जाता है कि उसके हस्बैंड का चक्कर चल रहा होता है। अब गाइस जो हाउस वाइफ होती है वो ये डिसाइड कर लेती है कि वो अपने हस्बैंड की जो गर्लफ्रेंड होती है उसको मार कर ही रहेगी। अब मूवी में आपको देखना ये है कि क्या वो सच में उसकी गर्लफ्रेंड को मार पाती है या फिर नहीं। बात करें इसकी IMDb rating के बारे में तो इस मूवी को रेटिंग मिली है 5.4 की out of 10।
That should be enough.
You put something in my drink.
What do we do first?
Number 6 पे आती है 2019 में रिलीज हुई मूवी the furious. इस मूवी में आपको एक्शन और थ्रिलर एक्टिविटी भरपूर देखने को मिलेगी। बात करें मूवी की कहानी की तो उसमें दिखाया गया है एक लड़की होती है जिसे कि किडनैप कर लिया जाता है और उसके बाद उसे पता चलता है कि वो एक वीडियो गेम में आ चुकी है जहां पर एक मास्क मैन बहुत ही ज़्यादा गंदी तरह से औरतों को मारता है। अब गाइज अगर आपको खून खराबे वाली मूवीज़ नहीं पसंद तो इस मूवी को आप स्किप भी कर सकते हो। बात करें इस मूवी की IMDb rating के बारे में तो इस मूवी को रेटिंग मिली है 5.4 की out of 10।
They've put these in our heads. I think that they're watching.
Number 7 पे आती है 2013 में रिलीज हुई मूवी नर्स 3D। इस मूवी में आपको हॉरर और थ्रिलर एक्टिविटी भरपूर देखने को मिलेगी। बात करें मूवी की कहानी की तो कहानी में दिखाया जाता है कि एक साइको नर्स होती है जिसे कोई हल्का सा भी हर्ट कर देता है तो वो उसको सीधा मार देती है और पुलिस के लिए कोई एविडेंस भी नहीं छोड़ती है। अब वो ऐसा क्यों करती है, क्या है इसके पीछे का राज, ये आपको जानने के लिए ये मूवी देखनी होगी। बात करें इस मूवी की रेटिंग्स की तो इस मूवी को रेटिंग मिली है 4.5 की out of 10।
Hello? Is Someone in here?
Number 8 पे आपको देखने को मिलेगी 2009 में रिलीज़ हुई मूवी जेनिफर्स बॉडी। इस मूवी में आपको हॉरर और कॉमेडी एक्टिविटी देखने को मिलेगी। बात करें मूवी की कहानी की तो उसमें दिखाया जाता है जेनिफर नाम की एक लड़की होती है जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होती है और अपने कॉलेज में बहुत ही ज़्यादा फेमस होती है। लेकिन गाइस वो मैं आपको बता दूं एक ईविल लड़की होती है जो कि लड़कों को फंसाती है और कोने में ले जाके मार देती है। अब ऐसा क्यों होता है ये जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी होगी। बात करें मूवी की IMDb rating के बारे में तो इस मूवी को रेटिंग मिली है 5.2 की आउट ऑफ 10।
Isn't really your house, is it?
We can play mommy and daddy.
No way.
Number 9 पे आती है 2003 में रिलीज़ हुई मूवी किल बिल वॉल्यूम 1। इस मूवी में आपको एक्शन और मार्शल आर्ट्स एक्टिविटी देखने को मिलेगी। बात करें मूवी की कहानी की तो उसमें दिखाया जाता है एक प्रेग्नेंट लेडी होती है जिसके ऊपर कुछ लोग अटैक करते हैं और उसको मार के 4 साल के लिए कोमा में भेज देते हैं। लेकिन गाइस जब 4 साल बाद वो लड़की जगती है तो उन लोगों का बैंड बजाना शुरू कर देती है। गाइस मैं आपको बता दूं इसके अभी तक 2 पार्ट रिलीज़ हो चुके हैं, आप दोनों ही इंजॉय कर सकते हो और दोनों ही हिंदी में डब्ड हैं। और गाइस बात करें इस मूवी की IMDb rating के बारे में तो इस मूवी को रेटिंग मिली है 8.1 की आउट ऑफ 10। नंबर 10 में आती है 2017 में रिलीज़ हुई movie ghost in the cell. इस मूवी में आपको मेन लीड में देखने को मिलेंगी हमारी स्कारलेट जॉनसन, जिनको आप अवेंजर सीरीज से जानते होंगे। और बात करें इस मूवी की कहानी की तो इसमें स्टोरी दिखाई गई है हमारे आने वाले फ्यूचर की कि गाइस फ्यूचर में क्रिमिनल और टेररिज्म एक्टिविटी बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है, जिनको रोकने के लिए फ्यूचर में साइबर ह्यूमन को क्रिएट किया जाता है। गाइस बात करें इसकी IMDb rating की तो इस मूवी को रेटिंग मिली है 6.3 की out of 10। I hope guys आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए। और गाइस कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट कौन सी वीडियो चाहिए। गाइस मैं मिलता हूँ आपसे अगले किसी वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम और thank you for watching.